तो हाँ जी बच्चों, कुछ एक नोटिफिकेशन जो आया था और उस नोटिफिकेशन को हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि क्या एक्चुअल में ये नोटिफिकेशन है जो रेगुलर कॉलेज वाले बच्चों को दिया गया है कि इस तरीके से हमारा जैसे रहने वाला है, क्या cost accounting का पेपर रहेगा, कितने मार्क्स का क्या चैप्टर आएगा, किस तरीके से रहेगा, वो सारी चीज़ें इसमें डिस्कस कर लेते हैं। टेंटेटिव जो बच्चे बोल रहे थे ना हम क्या पढ़े नहीं पढ़े, उनको भी थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा। और ये सिर्फ b.com ऑनर्स के लिए था तो b.com ऑनर्स के लिए बात करते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने सारी चीजें रखा है। मार्किंग डिस्ट्रीब्यूशन में देख लेते हैं। सबसे पहले मेजर पार्ट हमारा ये है, देखिए ध्यान से देखिएगा, कहता है जो इंट्रोडक्शन का जो है ना उसके अंदर से आठ नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके। इंट्रोडक्शन जैसे chapter number one cost sheet वाला, उसमें से कितने नंबर का पूछा जाएगा, आठ नंबर का। थ्योरी पूछा जाएगा। मटीरियल और लेबर, आपका मटीरियल और लेबर दोनों को मिला के पंद्रह नंबर का सवाल पूछा जाएगा, लेबर और मटीरियल। तो ये आपका करिकुलम है कि सर इन दोनों चैप्टर में से पंद्रह नंबर के तो क्वेश्चंस आने तय हैं। लेबर में से मटीरियल, लेबर भी देख लो आसान है। हाँ पिछली बार का सवाल थोड़ा ट्रिकी था मानता हूं, लेकिन उससे पहले तो आसान है जो कि कर सकते हो। मटीरियल तो आपको आता ही है, मटीरियल भी कर सकते हो, तो छोड़ना नहीं है। मैं हर बच्चों को सजेस्ट करूंगा भैया इसको करके जाएं, करके जाएं। इसके बाद ओवरहेड चैप्टर है, इसके अंदर आपका पंद्रह नंबर का आएगा। सर ओवरहेड में क्या क्या टॉपिक है, मशीन आवर रेट है, एक हमारा आपका ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन है, और एक जो हमने ऑब्जर्प्शन रेट लास्ट क्लास में करा था अलग अलग टाइप का, ठीक है ना। इसमें से मुझे लगता है इस बार आने के चांसेस है कि आपका डिस्ट्रीब्यूशन आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। और पहली बात, जो पिछले साल का पेपर मैंने सॉल्यूशन करा है उस पेपर पे बिल्कुल मत रहिएगा, पेपर इस बार भी ऐसा ही आएगा। आप पूरे टेन ईयर की अच्छे से प्रैक्टिस करिए। मेथड ऑफ कॉस्टिंग तीस नंबर का, ओ my god, method of costing कितने नंबर का सर, तीस नंबर का। ऐसा क्या है इसके अंदर सर? इसके अंदर आपका प्रोसेस है, इसके अंदर आपका कॉन्ट्रैक्ट है, इसके अंदर आपका सिंगल आउटपुट है। तो ये सारे आपके मेथड ऑफ कॉस्टिंग के पार्ट बन गए। तो ये हमारा कितने नंबर का आएगा सर? पूरे पूरे तीस नंबर का आएगा। यानी प्रोसेस है, कॉस्टिंग है, और क्या चैप्टर आ जाता है, सिंगल आउटपुट हो गया इसके अंदर, जो कि हमारा आउटपुट यूनिट वाला चैप्टर था वो भी आ गया, जॉब बैच कॉस्टिंग हो गया, ये सारा हो गया। और लास्ट जो था ना सेवन, ये आपका सात नंबर का है। सात नंबर में क्या है सर? कॉस्ट रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है एक, और इंटीग्रेटेड और नॉन इंटीग्रेटेड है। और मुझे ज्यादा से ज्यादा चांसेस है कि आपका कॉस्ट रिकंसिलेशन स्टेटमेंट इस बार पूछा जाएगा एग्जाम के अंदर, जो मुझे चांसेस लगता है। ये तो हो गया मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन, किसके अंदर से क्या-क्या टॉपिक पूछे जा सकते हैं वो भी इन्होंने बता दिया, जो पढ़ने के लिए बोला गया। बोला गया आप पहले में से पता है क्या पढ़िए, पहले में से आएगा आपका इंट्रोडक्शन cost accounting स्टैंडर्ड पढ़ लीजिए और applicability legal requirement. Cost accounting standard जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके नोट्स में आ, जो बुक्स है ना, बुक्स के पीछे गिवन होगा, नहीं होगा तो मैं पीडीएफ बना के डलवा दूंगा इसका, ठीक है ना।
अब मटेरियल में से क्या पढ़िए, न्यूमेरिकल सवाल पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस फ्रॉम लीफो फीफो से पूछे जाएंगे या वेटेड एवरेज से पूछे जाएंगे, और कॉन्सेप्ट सिंपल एवरेज रिप्लेसमेंट और आपका स्टैंडर्ड कॉस्ट टू बी, एक तो ये पूछा जाएगा। न्यूमेरिकल क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं फीफो से, लीफो से, वेटेड एवरेज से, और थ्योरेटिकल टफ ओनली, और जो टफ थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट पूछा जा सकता है सिंपल एवरेज रिप्लेसमेंट या standard cost may be to be covered, इस तरीके के थ्योरी का है। लेबर में से न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, may be ask, may be ask मतलब इससे पूछे जा सकते हैं। And labour concept including the gross और नेट वेजेस, कैसे निकालते हैं ग्रॉस वेजेस और नेट वेजेस, बोनस वाला कॉन्सेप्ट आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब आ जाते हैं सर ओवरहेड में से बोला गया, एक बच्चा कह रहा था सर इसमें से कुछ पार्ट है, तो ओवरहेड में treatment of the following item cover करना है। जैसे बोनस, बोनस किसका पार्ट है सर, ओवरहेड का पार्ट है, सैलरी का पार्ट है। Interest on capital, sir interest on capital नहीं लेते ओवरहेड के अंदर। सर पैकिंग एक्सपेंस, ये सेलिंग का पार्ट भी होता है, जो कॉस्ट शीट जिसने कर लिया उसको समझ में आ जाएगा। बैड डेट्स को हम ले भी सकते हैं और नहीं भी ले सकते ट्रीटमेंट। रिसर्च एंड डेवलपमेंट का क्या ट्रीटमेंट होता है कॉस्ट शीट में, तो बेसिकली कॉस्ट शीट में कहां जाएगा, डेप्रीशिएशन कहां जाएगा, तो इन खर्चों को आपको दिखाना है। रॉयल्टी कहां जाएगा, एडमिन का पार्ट माना जा सकता है, और हमारा सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन के पार्ट में भी चला जाता है कई बार। Cost of after sale service, तो इसके ऊपर ना एक मैं डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा कि कौन सा कहां जाएगा। तो ये, ये था हमारा ओवरहेड। अब इसके बाद एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग, जो बच्चे बोल रहे थे सर ये करवा दीजिए, तो इसके अंदर से थ्योरी आएगा और simple numerical question can be covered. तो मैं मानता हूं कि इसमें से थ्योरी आएगा, एबीसी एनालिसिस को क्या कहते हैं नहीं कहते, ये बेसिकली थ्योरी अगर मैं बोलूं तो एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग क्या है, जो हमारा ओवरहेड कॉस्ट है ये हमारा ओल्ड मेथड हुआ करता है, नया मेथड एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग हो गया। तो ये थ्योरी के बेस में डिफरेंस पूछा जा सकता है कि पुराने नए मेथड में क्या है। आगे देख लीजिए आप मेथड ऑफ कॉस्टिंग में क्या है। Method of costing unit number 4 आपका एक्सक्लूडिंग प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, ये नहीं पूछा जाएगा आपसे, तो अननेसेसरी आप परेशान ना हो। आपका इंक्लूडिंग, इंक्लूडिंग प्रोसेस अकाउंट में वैल्यूएशन वर्क इन प्रोग्रेस, देखिए हाईलाइट क्या है वर्क इन प्रोग्रेस से, ओनली फीफो वेटेड एवरेज, दो ही मेथड पूछे जाएंगे और कुछ भी नहीं, मेथड में भी कवर्ड। तो यानी वेटेड एवरेज ही आपका इंक्लूडिंग वैल्यूएशन, प्रोसेस कॉस्टिंग तो करना है उसमें, तो हाईलाइटेड बोला है फीफो एंड वेटेड, तो ये करके जाना है। इसमें मुझे याद है कुछ बच्चों ने बोला दो मटेरियल वाले सवाल में दिक्कत हो रहा है, और जो मैं बोल रहा हूं ना कि वो आपका पॉइंट रह रहा है तो वो तो मुझे करना है, आपको वीडियो देखोगे कॉन्सेप्ट क्लियर, पूरा सवाल तो कर ही रखा है आपने, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं, कहता है cost accounting बुक कीपिंग, क्या कहता है आपका इंटीग्रेटेड नॉन इंटीग्रल है आपका अकाउंटिंग सिस्टम है, थ्योरी आएगा, न्यूमेरिकल क्वेश्चन में भी कवर्ड, इसमें से फाइनल नहीं है। All the previous Previous of relevant cost accounting standard apply should be, और ये सारे के सारे अप्लाई होंगे। तो कुछ ये थे और बाकी टीचरों ने अपना नाम दिया और जो भी था वो कर दिया। तो मेजरली मैं कहूँगा सभी को ये चीजें आपको ध्यान रखना है। cost accounting इस तरीके से पूछे जा सकते हैं। सर sol में भी होंगे क्या? बिल्कुल, एस ओ एल का हो चाहे रेगुलर, bcom ऑनर्स के लिए स्पेशली है, मैंने सभी में शेड्यूल लगाए थे, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ bcom ऑनर्स में। प्रोग्राम वालों का पेपर दूर है तो 27 को है मेरे ख्याल, 22 या 27 को, तो उसके लिए तो फिर मैं अलग सारी चीजें प्रोग्राम के बताऊंगा। अभी मैं सिर्फ ऑनर्स पे मेरा फोकस्ड है सारा।